हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज की इस वीडियो में बच्चों हम कक्षा नौवीं के हिंदी पाठ्यपुस्तक कृतिका भाग एक का चौथा अध्याय करने वाले हैं। चौथे अध्याय में बच्चों एक कहानी दी गई है, उस कहानी का नाम है mati wali और इस कहानी के लेखक हैं विद्यासागर नौटियाल। बच्चों यह कहानी जो है वह एक गरीब mati wali पर आधारित है। लेखक इसमें बताते हैं कि जब टिहरी बांध, यहाँ पे मैं नाम लिख देती हूँ ताकि वो चीज़ आपको याद रहे, ठीक है। किस बांध की चर्चा है इसमें, तो टिहरी बांध। टिहरी बांध के बनने के बाद जब पूरा शहर पानी में डूब गया, तब सरकार द्वारा वहाँ के लोगों को दूसरी जगह विस्थापित किया गया, यानी वहाँ से हटा करके दूसरी जगह बसाया गया। तो यह जो कहानी है बच्चों, यह उन्हीं विस्थापितों के दर्द को बयां करती है और इस कहानी में हम पढ़ेंगे mati wali के बारे में। तो चलिए देर न करते हुए कहानी को पढ़ते हैं। शहर के सेमल का तत्पर मोहल्ले की ओर बने आखिरी घर की खोली में पहुंचकर उसने दोनों हाथों की मदद से अपने सिर पर धरा बोझा नीचे उतारा। तो किसके बारे में कहा जा रहा है बच्चों? एक गरीब महिला जो कौन थी? mati wali। मिट्टी से भरा एक कंटर। mati wali टिहरी शहर में शायद ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसे वह न जानती हो या जहां उसे न जानते हो। घर के कुल निवासी वर्षों से वहां रहते आ रहे किराएदार, उनके बच्चे तलक। तो यहाँ पर किसकी बात हो रही है बच्चों? mati wali की। लेखक कह रहे हैं कि टिहरी शहर का बच्चा बच्चा, यानी कि सभी लोग mati wali को जानते हैं। वह घर घर क्या करती है? लाल मिट्टी पहुंचाने का काम करती है और उस काम को करने वाली mati wali अकेली है। उसके अलावा यह काम कोई और नहीं करता था। कहानी में लेखक आगे कहते हैं कि उसका कोई प्रतिद्वंदी नहीं था। प्रतिद्वंदी तो आप सभी समझते ही होंगे। तो लेखक क्या कह रहे हैं कि उसका कोई प्रतिद्वंदी नहीं था, यानी उसका कोई कंपटीटर नहीं था, विरोधी नहीं था। उसके बगैर तो लगता है टिहरी शहर के कई एक घरों में चूल्हों का जलना तक मुश्किल हो जाएगा। ऐसा क्यों कह रहे हैं लेखक कि अगर mati wali ना हो तो चूल्हा जलना बंद हो जाएगा?
क्योंकि बच्चों mati wali ही सबके घरों में माटी पहुंचाती थी। तो यहाँ कहते हैं कि mati wali क्या करती थी, सबके यहाँ माटी पहुंचाती थी और उसी माटी से वहाँ के लोग जो हैं वह चूल्हा बनाते थे। तो इसीलिए लेखक कहते हैं कि अगर mati wali ना होती और वह सभी के घरों में माटी ना पहुंचाती तो सभी के घरों में चूल्हा जलना जो है वह मुश्किल हो जाता। आगे लेखक कहते हैं वह न रहे तो लोगों के सामने रसोई और भोजन कर लेने के बाद अपने चूल्हे चौके की लिपाई करने की भी समस्या पैदा हो जाएगी। तो गांव में क्या होता है बच्चों, लोग माटी के चूल्हे पे खाना बनाते हैं। और आप देखे होंगे, अगर आप लोग गांव गए होंगे या गांव में रहे होंगे तो आपने ये सभी चीज़ें जो हैं वह अनुभव की होगी। गांव के लोग ज़्यादातर चूल्हे पे खाना बनाना पसंद करते हैं और खाना बनाने के बाद मिट्टी से अच्छे से चूल्हे की लिपाई कर देते हैं। तो लेखक कह रहे हैं कि अगर mati wali नहीं हो तो चूल्हा चौका पे जो लिपाई होती है वो सभी बंद हो जाएगा और लोगों के लिए मुश्किलें खड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे mati wali इस कहानी की मुख्य पात्र है और ये पूरी कहानी जो है बच्चों वो mati wali पर ही आधारित है। आगे कहते हैं भोजन जुटाने और खाने की तरह रोज की एक समस्या, घर में साफ लाल मिट्टी तो हर हालत में मौजूद रहनी चाहिए। चूल्हे चौकों को लीपने के अलावा साल दो साल में मकान, मकान के कमरों, दीवारों की गोबरी लिपाई पुताई करने के लिए भी लाल मिट्टी की ज़रूरत पड़ती थी। तो देखिए बच्चों, लाल मिट्टी की ज़रूरत और किन किन चीज़ों में होती थी। गांव में देखा होगा लोग गोबर से क्या करते हैं, अपने घर द्वार को लीपते पोतते हैं। जैसे शहरों में देखा होगा लोग क्या करते हैं, पानी से धो देते हैं, सीमेंटेड घर को पानी से धोया जाता है। तो गांव में लोग क्या करते हैं, गोबर और मिट्टी से घरों को लीपते पोतते हैं। तो लेखक यही कह रहे हैं कि वहाँ की लिपाई पुताई जो है वह किस मिट्टी से होती थी, लाल मिट्टी। और यह मिट्टी कौन ला करके देता था, mati wali. शहर के अंदर कहीं मटखाना है नहीं, यानी जहाँ से माटी लाया जाए ऐसा कुछ भी नहीं था। भागीरथी और भीलांगना दो नदियों के तटों पर बसे हुए शहर की मिट्टी इस कदर रेतीली है कि उससे चूल्हों की लिपाई का काम नहीं किया जा सकता। रेतीली मिट्टी कहने का अर्थ है बच्चों जिसमें अत्यधिक मात्रा में रेत शामिल हो, रेत यानी कि बालू, और उस मिट्टी से तो लिपाई पुताई नहीं हो सकती और ना ही चूल्हा बनाया जा सकता है। तो यही लेखक कह रहे हैं कि नदियों के तटों पे जितने भी शहर बसे हुए थे वहाँ कैसी मिट्टी पाई जाती थी, रेतीली। और चूल्हा बनाने के लिए, लिपाई पुताई करने के लिए कैसी मिट्टी होनी चाहिए थी, लाल मिट्टी। और यह लाल मिट्टी जो है वह mati wali ही ला करके सबको देती थी। तो इसीलिए माटी वाले को वहाँ आसपास के सभी लोग जानते थे।
आगे कहते हैं कि आने वाले नए नए किराएदार भी एक बार अपने घर के आंगन में उसे देख लेते हैं तो अपने आप mati wali के ग्राहक बन जाते हैं। घर घर जाकर माटी बेचने वाली नाटे कद की एक हरिजन बुढ़िया mati wali है। तो देखिए, अब जो भी कोई आता, कोई भी किराएदार आता या किसी का वहाँ पे घर होता, तो वह सभी mati wali को बहुत ही अच्छे से पहचान जाते थे, क्योंकि सभी जगह माटी कौन देता था? mati wali ही पहुंचाती थी और कोई माटी पहुंचाने का काम नहीं करता था। mati wali के बारे में देखिए यहाँ कहा गया है कि वह एक नाटे कद की थी और हरिजन बुढ़िया थी, यानी बूढ़ी औरत थी। हरिजन यानी जो नीचे कास्ट में आते हैं, उसके बारे में बताया है लेखक ने कि वह बहुत ही गरीब बुढ़िया थी और वो कौन थी? mati wali. अब लेखक कहते हैं कि शहरवासी सिर्फ mati wali को नहीं, उसके कंटर को भी अच्छी तरह से पहचानते हैं। रद्दी कपड़े को मोड़कर बनाए गए एक गोल डिब्बे के ऊपर लाल चिकनी मिट्टी से छुलबुल भरा कनस्तर टिका रहता है। उसके ऊपर किसी ने कभी कोई ढक्कन लगा हुआ नहीं देखा। तो देखिए, mati wali जिस बर्तन में माटी लाती थी वह कैसा था? तो वह कनस्तर जो था वह चिकनी मिट्टी का बना हुआ था और उसके ऊपर कोई ढक्कन नहीं होता था। अपने कंटर को इस्तेमाल में लाने से पहले वह उसके ऊपर ढक्कन को काट कर निकाल फेंकती थी। तो जब भी वह माटी के लिए किसी भी कंटर का इस्तेमाल करती थी बच्चों, वह क्या करती थी? ढक्कन को उस पर से निकाल के हटा देती थी। अब क्यों हटाती थी तो यह आगे जानेंगे। लेखक बताते हैं कि ढक्कन के न रहने पर कंटर के अंदर मिट्टी भरने और फिर उसे खाली करने में आसानी रहती थी, तो इसीलिए mati wali कंटर पर ढक्कन रहने ही नहीं देती थी। उसके कंटर को ज़मीन पर रखते रखते सामने के घर से नौ दस साल की एक छोटी लड़की, जिसका नाम था कामिनी, वह दौड़ती हुई आई। वह पहुंची और उसके सामने खड़ी हो गई। तो वह छोटी सी बच्ची किसके सामने खड़ी हो गई बच्चों? mati wali के सामने। और देखिए वह क्या कहती है, कामिनी कहती है कि मेरी माँ ने कहा है जरा हमारे यहाँ भी आ जाना, अभी आती हूँ। कौन कहती है? mati wali. घर की मालकिन ने mati wali को अपने कंटर की माटी कच्चे आंगन में एक कोने पर उड़ेल देने के लिए कहा। तो जिसके यहाँ वो माटी देने गई थी उस घर की मालकिन ने कहा था कि तुम एक किनारे में मिट्टी को रख देना।
अब देखिए, mati wali जिसके यहाँ माटी रख रही है वह उससे क्या कहती है कि तू बहुत भाग्यवान है, चाय के टाइम पर आई है हमारे घर, भाग्यवान आए खाते वक्त। तो यहाँ वह mati wali को बहुत दुआएं देती है और कहती है कि तू तो भाग्यवान है। यानी भाग्यवान कहने का अर्थ है बच्चों किस्मत वाला। भाग्यवान शब्द का अर्थ होता है किस्मत वाला। तो जिसके यहाँ mati wali माटी देने गई थी वो कहती हैं कि तू तो बहुत किस्मत वाली है, तो ऐसे टाइम पे आई है जब हमारे यहाँ चाय बन रहा है, आजा बैठ और चाय के साथ कुछ खा ले। ये कौन कह रही है? मालकिन कहती है। तो वह जो मालकिन है वह अपनी रसोई में गई और वहाँ से दो रोटी लेती आई। रोटियाँ उसे सौंपकर वह फिर अपनी रसोई में घुस गई। अब देखिए, मालकिन mati wali को दो रोटी देती है। अब mati wali उस रोटी का क्या करती है ये यहाँ आगे देखेंगे। mati wali के पास अपने अच्छे या बुरे भाग्य के बारे में ज़्यादा सोचने का वक्त नहीं था। गरीब जो व्यक्ति होता है बच्चों, जो व्यक्ति गरीब होता है वह नहीं जानता कि उसका भाग्य कैसा है, अच्छा है या बुरा है। वह सिर्फ मेहनत करना जानता है और यहाँ mati wali भी मेहनत करना जानती है। जब उसकी मालकिन ने कहा कि तू बहुत भाग्यवान है यानी बहुत किस्मत वाली है, तो उस बात पर उसने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि वह एक मेहनती औरत थी, मेहनत कर रही थी। आगे लेखक बता रहे हैं कि घर की मालकिन के अंदर जाते ही mati wali ने इधर-उधर तेज निगाहें दौड़ाई, यानी इधर-उधर देखा। तेज निगाहें दौड़ाना यानी इधर-उधर तुरंत देखा। उसके बाद हाँ, इस वक्त वह अकेली थी, उसके आसपास कोई नहीं था, उसे कोई देख नहीं रहा था। उसने फौरन अपने सिर पर धरे डिब्बे के कपड़े में मोड़ों मोड़ों को हड़बड़ी में एक झटके में खोला और उसे सीधा कर लिया। फिर इकहरा खुल जाने के बाद वह एक पुरानी चादर में एक फटे हुए कपड़े के रूप में प्रकट हुई। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे कि मोड़े क्या हैं। तो आपने देखा होगा कि कोई भी चीज़ अगर माथे पे रख कर के एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है तो एक कपड़े का इस तरीके से मोटा गट्ठर बना लिया जाता है और सर पे रख के फिर कोई सामान अपने सर पर रखा जाता है। ठीक है, तो mati wali क्या करती थी? mati wali भी अपने सर पर एक इस तरह से मोटा कपड़ा रखती थी।
और फिर उसके ऊपर माटी का बड़ा सा कंटर रखती थी। तो उसने इधर उधर देखा, कोई उसे नहीं दिखा। उसने झटपट उसे खोला और उसमें क्या रखा बच्चों? रोटी। अब देखिए वह रोटी क्यों रखती है, किसके लिए रखती है? और आगे लेखक कहते हैं, मालकिन के बाहर आंगन में निकलने से पहले उसने चुपके से अपने हाथ में थामी दो रोटियों में से एक रोटी को मोड़ा और उसे कपड़े पर लपेटकर गांठ बांध दी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो मोड़ो यानी जो मोड़ो वो अपने सर पे बांधती थी, उसने उसे खोला और उसमें एक रोटी लपेट ली। साथ ही अपना मुंह यूं ही चलाकर खाने का दिखावा करने लगी ताकि मालकिन को लगे कि उसने रोटी खाई है। आगे कहते हैं कि घर की मालकिन पीतल के एक गिलास में चाय लेकर लौटी। उसने वह गिलास बुढ़िया के पास जमीन पर रख दिया। तो उस समय चाय बन रहा था, तो मालकिन ने दो रोटी और चाय दी, किसे खाने के लिए? mati wali को। अब देखिए मालकिन कहती हैं, ले सदा बासी साग कुछ है नहीं अभी, इसी चाय के साथ निगल जा। कहती है कि ले तू रोटी जो है वह चाय के साथ खा ले, क्योंकि अभी कोई सब्जी नहीं बची है, नहीं है। mati wali ने खुले कपड़े के एक छोर से पूरी गोलाई में पकड़कर पीतल का वह गरम गिलास हाथ में उठा लिया। अपने होठों से गिलास के किनारे को छुआने से पहले शुरू शुरू में उसने उसके अंदर रखी गरम चाय को ठंडा करने के लिए सू सू करके उस पर लंबी लंबी फूंक मारी। तब रोटी के टुकड़ों को चबाते हुए धीरे धीरे चाय सुरकने लगी। अब देखिए, अब उस बेचारी को दो रोटी मिला, जिसमें से उसने एक रोटी तो अपने मोड़े में लपेट लिया, यानी जो अपने सर पे रखती है कपड़ों का बना हुआ एक छोटा सा गट्ठर, उसमें लपेट लिया और एक रोटी चाय के साथ खाने लगी। अब देखिए आगे क्या हुआ। चाय तो बहुत अच्छा साग हो जाती है ठाकुराइन जी। कौन कह रही है? mati wali कहती है कि अगर सब्जी नहीं है तो कोई बात नहीं, चाय जो है वह सब्जी का ही काम करता है, हम इसके साथ भी रोटी बहुत ही चाव से खा सकते हैं। भूख तो अपने में एक साग होती है बुढ़िया, भूख मीठी की भोजन मीठा। तो ये कौन कह रहा है? मालकिन कहती है कि भूख अपने में क्या है, एक साग है, एक सब्जी है। अगर इंसान को जब बहुत तेज भूख लगी होती है तो वह कुछ भी खा लेता है।
लेकिन अगर पेट भरा हो बच्चों तो उसके सामने अगर पकवान भी रख दिया जाए तो वह नहीं खाएगा। तो इसीलिए यहाँ लेखक जो हैं वह उस ठकुराइन के माध्यम से बता रहे हैं कि भूख क्या है, अपने आप में एक साग है, एक सब्जी है, भूख लगनी चाहिए। और भूख मीठी होती है, भोजन मीठा नहीं होता है। अगर आपको तेज भूख लगी होगी तो आप देखोगे कि आप सूखी रोटी भी बड़े चाव से खा लोगे, लेकिन अगर आपका पेट भरा हुआ है तो यदि आपको रसगुल्ले दिए जाएं तो भी आप उसे नहीं खाओगे। तो इसीलिए लेखक कहते हैं कि कौन सबसे अच्छी होती है? भूख। भूख मीठी होती है, भोजन मीठा नहीं होता है। तुमने अभी तक पीतल के गिलास संभाल कर रखे हैं, पूरे बाजार में और किसी के घर में अब नहीं मिल सकते ये गिलास। कौन कह रही है? mati wali कहती है। इसके खरीदार कई बार हमारे घर के चक्कर काट कर लौट गए, ठकुराइन बोलती है। पुरखों की गाढ़ी कमाई से हासिल की गई चीज़ों को हराम के भाव बेचने को मेरा मन यानी कि उसका दिल जो है वह गवाही नहीं देता। हमें क्या मालूम कैसी तंगी के दिनों में अपनी जेब पर कोई स्वादिष्ट चटपटी चीज़ रखने के बजाय मन महसूस कर दो दो पैसे जमा करने पड़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ ठकुराइन कहती है कि देखो ये जो हमारे पास पीतल के जो ग्लास हैं उसे हमें संभाल करके रखना चाहिए, क्योंकि ये कब हमारे काम आ जाए यह कोई नहीं जानता। तो इसीलिए ठकुराइन इसे बेचना नहीं चाहती है। कहती है कि हमारे पुरखों का क्या है, गाढ़ी कमाई, ये उनके द्वारा दिया गया जो है वो बहुत बहुमूल्य रत्न के समान बताती है, जिनकी हमारे लोगों की नज़रों में अब कोई कीमत नहीं रह गई। कहती है कि ये हमारे पुरखों की दी हुई एक संपत्ति की तरह है जो कभी भी हमारे ऐसे वक्त में काम आ सकता है जो वक्त हमारे लिए अच्छा नहीं होगा, तो इसीलिए इसे हम संभाल करके रख सकते हैं। तो इसीलिए इसे हम संभाल करके रखते हैं। और आज के टाइम पे कहती है कि इसका कीमत जो है वह लोगों की नज़रों में कुछ भी नहीं है। बाज़ार में जाकर पीतल का भाव पूछो जरा, दाम सुनकर दिमाग चकराने लगता है और ये व्यापारी हमारे घरों से हराम के भाव इकट्ठा करके ले जाते हैं। तमाम बर्तन भांडे, कांसे के बर्तन भी गायब हो गए हैं सब घरों से। अब देखिए ठकुराइन कहती है कि देखो पीतल कांसा अब सभी मार्केट से क्या हो रहा है, गायब हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि उसकी कीमत जो है वो बहुत बढ़ गई है, लोग उसे खरीदने में असमर्थ हैं। लेकिन कुछ जो व्यापारी हैं वह लोगों से औने पौने दाम पे ले जाते हैं, यानी कम दामों में ले जाते हैं और उसे ज़्यादा से ज़्यादा दामों में बेचते हैं।
तो यह भी एक मुख्य कारण है इसका। इतनी लंबी बात नहीं सोचते बाकी लोग। अब जिस घर में जाओ वहाँ या तो स्टील के भांडे दिखाई देते हैं या फिर कांच और चीनी मिट्टी के। अपनी चीज़ का मोह बहुत बुरा होता है। मैं तो सोचकर पागल हो जाती हूँ कि अब इस उम्र में इस शहर को छोड़कर हम जाएंगे कहाँ। कौन कह रही है? ये ठकुरानी कह रही है। ठकुराइन जो है वह कहती है। ठकुराइन जी जो ज़मीन जायदादों के मालिक हैं वे तो कहीं ना कहीं ठिकाने पर जाएंगे ही, पर मैं सोचती हूँ मेरा क्या होगा। मेरी तरफ देखने वाला तो कोई भी नहीं। चाय खत्म कर mati wali ने एक हाथ में अपना कपड़ा उठाया, दूसरे में खाली कंटर और खोली से बाहर निकलकर सामने के घर में चली गई। उस घर में भी कल हर हालत में मिट्टी ले आना है के आदेश के साथ उसे दो रोटियां मिल गई। अब देखिए, mati wali ने चाय खत्म की, अपना कपड़ा उठाया और कहाँ चल दी? सामने के घर में चली गई। और सामने के घर से भी उसे ऑर्डर मिला था कि कल किसी भी हालत में उसके यहाँ उसे लाल मिट्टी पहुँचानी है, और वहाँ भी उसे घर वाले ने दो रोटियाँ दी। उन्हें भी उसने अपने कपड़े के एक दूसरे छोर से बांध लिया। लोग जाने तो जाने कि वह ये रोटियां अपने बुढ़े के लिए ले जा रही हैं। उसके घर पहुंचते ही अशक्त बुढ़ा कातर नज़रों से उसकी ओर देखने लगता है। वह घर में रसोई बनाने का इंतज़ार करने लगता है। आज वह घर पहुंचते ही तीन रोटियां अपने बुढ़े के हवाले कर देगी। रोटियों को देखते ही चेहरा खिल उठेगा बुढ़े का। तो बच्चों, अब वह रोटियां किसके लिए ले जाती है? बुढ़ा। वह बुढ़ा कौन है? तो mati wali का पति है, जो सारा दिन उसके आने का इंतज़ार करता है कि कब वह आएगी। साथ में ऐसा भी बोल देगी, साग तो कुछ है नहीं अभी। और तब उसे जवाब सुनाई देगा, भूख मीठी की भोजन मीठा। उसका गांव शहर के इतना पास भी नहीं है, कितना ही तेज चलो फिर भी घर पहुंचने में एक घंटा तो लग ही जाता है। रोज़ सुबह निकल जाती है वह अपने घर से, पूरा दिन मटखाना में मिट्टी खोदना, फिर विभिन्न स्थानों में फैले घरों तक उसे पहुंचाना। तो लेखक बताते हैं कि मिट्टी वाली का यानी mati wali का जो घर है वह शहर से कई गुना दूरी पे है।
तो इस वजह से mati wali बेचारी जो है वह जल्दी अपने घर नहीं पहुंच पाती है। वह रोज़ सुबह उठ करके सबसे पहले कहाँ जाती है? माट खाना यानी माटी खुनने के लिए जाती है, माटी खोदती है और फिर उस माटी को घर घर पहुंचाती है। तो यह उसका डेली का काम है। घर पहुंचने से पहले रात घिरने लगती है। उसके पास अपना कोई खेत नहीं, जमीन का एक भी टुकड़ा नहीं। बहुत गरीब होती है mati wali, उसके पास कुछ भी नहीं होता है। झोपड़ी जिसमें वह गुजारा करती है, जिसमें वह और उसका पति रहता है, गांव के एक ठाकुर की ज़मीन पर खड़ी है। और वह झोपड़ी किसके ज़मीन पर है बच्चों? तो गांव का एक ठाकुर है, उसने अपनी ज़मीन पर किसे रहने दिया है? तो mati wali को। उसकी ज़मीन पर रहने की एवज में उस भले आदमी के घर पर भी mati wali को कई तरह के कामों की बेगार करनी होती है। अब कहते हैं कि अब उस ठाकुर ने जिसने ज़मीन दी है झोपड़ी बनाने के लिए, mati wali उसके घर भी माटी पहुंचाती है और बहुत सारे काम हैं जो वह बिना पैसों के करती है। यहाँ देखिए बेगार शब्द यानी मेहनत तो करती है लेकिन उसके एवज में उसे कुछ भी नहीं मिलता है। नहीं, आज वह एक गठरी में बदल गई। अपने बुढ़े को कोरी रोटियां नहीं देगी। माटी बेचने से हुई आमदनी से उसने एक पाव प्याज खरीद लिया। प्याज को कूटकर वह उसे जल्दी जल्दी तल लेगी। बुढ़े को पहले रोटियां दिखाएगी नहीं, सब्जी तैयार होते ही परोस देगी। उसके सामने दो रोटियां। अब वह दो रोटियां भी नहीं खा सकता, एक ही रोटी खा पाएगा या हद से हद डेढ़। अब उसे ज़्यादा नहीं पचता। बाकी बची डेढ़ रोटियों से mati wali अपना काम चला लेगी। तो देखिए, mati wali बहुत सारी बातें अपने मन में सोचते हुए अपने घर की तरफ बढ़ रही है। तो बच्चों, mati wali अपने मन में बहुत सारी बातें सोचते हुए अपने घर जा रही थी। क्या क्या सोचती हैं कि वह जब घर जाएगी तो अपने पति यानी वो उसका पति जो बुढ़ा है उसके बारे में सोच रही हैं कि उसे कोरी रोटियां नहीं देगी। कोरी रोटियां यानी खाली रोटी उसे खाने को नहीं देगी। उसके लिए वह जो कमाई की है उसमें से एक पाव प्याज खरीद लेगी और फिर वह प्याज को कूट करके तल देगी और फिर अपने बुढ़े को रोटियां खिलाएगी और जो रोटी बच जाएगा उससे वह खुद खा लेगी। तो इस तरीके की बातें वह सोचते हुए अपने घर की तरफ बढ़ती है। आगे सोचती है कि एक रोटी तो उसके पेट में पहले ही जमा हो चुकी है, मन में यह सब सोचती, हिसाब लगाती हुई वह अपने घर पहुंच गई। उसके बुढ़े को अब रोटी की कोई ज़रूरत नहीं रह गई थी। mati wali के पाँवों की आहट सुनकर हमेशा की तरह आज वह चौंका नहीं। उसने अपनी नज़रें उसकी ओर नहीं घुमाई। घबराई हुई mati wali ने उसे छूकर देखा। वह अपनी माटी को छोड़कर जा चुका था। तो देखिए बच्चों, mati wali जिसके लिए सोचते सोचते अपने घर पे आ रही थी, यानी कि उसका पति, जब वह घर पहुंची तो उसने अपने पति के, जब वो घर पहुंची बच्चों तो उसने क्या महसूस किया? उसने यह महसूस किया कि उसका पति उसके आने की आहट को सुन करके क्या होता था, चौंक जाता था, है ना, क्योंकि mati wali उसके लिए कुछ ना कुछ खाने को लाती थी। लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। वह उसे देखने लगता था, लेकिन आज उसने उसे नहीं देखा। तो mati wali को आश्चर्य हुआ कि ऐसा क्या हो गया कि आज ना तो उसका पति चौंका, ना ही उसे देखा। तो वह सब कुछ फेंक फाक करके उसे छूने गई और तब उसने क्या देखा कि उसका जो पति है वह माटी को छोड़कर जा चुका था, यानी उसकी मृत्यु हो गई थी। तो आज की इस video में बस इतना ही बच्चों। कहानी का ये भाग हम यहीं समाप्त करते हैं। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। कोई प्रश्न या सुझाव हो तो उसे कमेंट करके अवश्य बताएं। video पसंद आया हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस बार के एग्ज़ाम में ये चैप्टर आ रहा है तो सबसे पहले आप चैप्टर को समझें, उसके बाद ही इसका प्रश्न अभ्यास करें। तो मिलते हैं बच्चों इसी कहानी के अगले भाग में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।